ओम लक्ष्मी नमहा दोस्तो देवी लक्ष्मी जिनको हिंदु धर में धन की देवी कहा गया है उनकी कृपा मात्र से व्यक्ति को जीवन में कभी धन की कमी नहीं रहती है हर किसी की चाहत होती है कि वो खुब धन कमाए और उसे जीवन में किसी चीज की कमी नहीं हो मानिता है कि मालक्ष्मी जिस घर में वास करती हैं उस घर में हमेशा सुक सम्रिधी वा सुक सुविधाओं की कमी नहीं होती शास्त्रों के अनुसार जब भी मालक्ष्मी किसी व्यक्ति के जीवन में आगमन करने वाले होती हैं तो उससे पहले कुछ संकेत मिलेने लगते हैं तो चलिए जानते हैं कौन से वो संकेत, जिससे पता चलता है आप पर मालक्ष्मी अतिप्रसन्न है और जल्द ही जीवन में धन का आगमन होने वाला है। आगे बात करते हैं तीसरे संकेत की, ऐसा माना जाता है कि घर में एक ही जगे पर अगर आपको तीन चिपकलियां एकटे दिखाई दें तो इसे भी धन की देवी मालक्ष्मी के आगमन का संकेत माना जाता है। क्यूंकि छिपकलि को देवी लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। बता दें कि शास्त्रों में इस संकेत को काफी शुभ माना जाता है। तो इसे भी बेहद शुभ माना गया है। इसका मतलब है कि जल्द ही आपको धन की प्राप्ती होने वाली है। साथ ही मालक्ष्मी की आपके उपर असीम कृपा है। बता दें कि जोते शास्त्रे के अनुसार दीपावली के पावन मौके पर तुल्सी के पौधे के आसपास कोई छिपकली का दिखाई देना शुभ संकेत होता है। जलते समय कोई जाडू लगाता दिखाई देता है तो इसका अर्थ है कि आपका कोई बड़ा विवाद सुलजने वाला है। साथ ही आप बहुत जल्द धनवान होने वाले हैं। मानता है कि घर से बाहर जाते समय अगर कोई कुटा मुहू में रोटी या फिर कोई खाने की शाकाहरी चीज लाता दिखाई देता है तो इसका मतलब भी धनलाब होने की संभावना है। आखिर में आपको बता दें कि घर में चड़िया का गोंसला बनाना भी शुब संकेत होता है। ऐसा संकेत मिलने पर समझाईए कि जल्दी घर में धनका आगमन होने वाला है।